दूर से देखा तो ऐसा लगा कि कोई 18 साल का लौंडा किसी का चलचित्र देख रहा था। पास जाके देखा तो वो कोडिंग कर रहा था। ये बात थी 2019 की। उस व्यक्ति को ये लग रहा था कि किसी की हिम्मत नहीं है कि सी के आगे दो हॉस्पिटल के साइन या का के बिना कोई ऐप बन भी सकता है। उसको लगता था कि इन चीजों को देखने भर से ही, लेकिन
उधर ही उनकी मतलब।
किसी और के पाँव वहाँ पड़ चुके थे।
आप यही सोच रहे थे कि इस इंट्रो का क्या मतलब है। अभी बताते हैं मैं, इसे देखो। हमने बिना किसी कोड के इस बिजनेस एनालिसिस ऐप को, फैशन ऐप जो ट्रेंडी स्टाइल्स के बेस्ट प्राइस भी आपको दिलवा दे, इतना ही नहीं म्यूजिक ऐप, कुकिंग ऐप और मैराथन की तैयारी तक करवाने वाली ऐप, यूट्यूब ऑटोमेशन ऐप से लेकर ट्रैवल ऐप तक, आपकी इमेजिनेशन की कोई भी ऐप वो आप बना सकते हैं। क्योंकि no code अब पुराना गुड्डू नहीं रहा। AI के आने के बाद अब वो लिबर लिबर भी नहीं करता। आज से पहले no code का इस्तेमाल डिजाइन सेंट्रिक में किया जाता था, जहां पर विक्स और वेबफ्लो जैसे प्लेटफॉर्म्स आपको ये फ्रीडम देते थे कि आप अपनी वेबसाइट को बिना कोडिंग के कैसे भी डिजाइन कर सकते हैं, और जो भी बैकएंड का प्रोसेस होता था वो विक्स और वेबफ्लो जैसे प्लेटफॉर्म जो थे वो अपने आप ही संभाल लेते थे अपने सर्वर से। बस आपको ये बताना होता था कि आपकी वेबसाइट कैसी दिखनी चाहिए लोगों के सामने। लेकिन इसमें एक दिक्कत थी, ये सिर्फ लिमिटेड चीजों पे ही काम करता था। हाँ, बना तो कुछ भी सकते थे, लेकिन जितनी आप चीजें ऐड करते जाते वो और ज्यादा कॉम्प्लेक्स बनता जाता, और प्राइस भी तो बहुत ज्यादा थी यार। खैर, अब no code ने भी तरक्की कर ली है, बीकॉम के सब्जेक्ट्स ने इतनी नहीं की, तो पूरे पांच साल इंटरनेट पे खोजते खोजते और फ्रीलांसर का खर्चा ना अफोर्ड कर पाने की वजह से और no code website बोलने वाले इन नीले अक्षरों से परेशान होकर मैं पहुंचा imagica ai के दरवाजे पे। बस प्रॉम्प्ट डालो और website, app, chatbot, data analyser, image generator, gaming CPU, थोड़ा भावुक हो गया, सॉरी। चलो अब रहा नहीं जा रहा इस टूल को यार यूज करना पड़ेगा। और आप भी कहेंगे इस video के बाद कि यार पहले क्यों नहीं पता चला यार। चलो खैर, गूगल पे जाओ या बिंग पे जाओ, किसी पे भी जाओ और सर्च करो imagica dot A I. Imagica dot A I है, कहीं थीम पार्क की टिकट मत कटा देना। imagica ai के अंदर आप ऐप, वेबसाइट, चैटबॉट आप तीन तरीकों से बना सकते हैं। पहला तरीका है कि आप सिर्फ imagica ai को प्रॉम्प्ट दे कि भैया ये बना दे, तो वो पूरा वर्क फ्लो तैयार कर देगा और आपको सिर्फ, आपको सिर्फ एडिट करके उसे पब्लिश करना है। दूसरा तरीका आता है कि आप फ्रॉम स्क्रैच बनाएं, जो कि हम करने वाले हैं। और तीसरा तरीका आता है कि टेम्पलेट्स का इस्तेमाल किया जाए जो ऑलरेडी इनके पास है। खैर हम तीनों ही तरीकों के देख लेंगे, जो आपकी श्रद्धा हो उसे ग्रहण कर लेना। खैर, पहले ये जानना जरूरी है कि हम बना क्या रहे हैं। हम इस क्रिएटर इकोनॉमी में जाने के लिए एक ऑटोमेशन पाथ बना रहे हैं, जहां पर एक बिगिनर सिर्फ हमारे प्लेटफॉर्म पे आए, वो अपनी नीश बताए कि मुझे इस नीश के अंदर अपना पूरा कंटेंट एम्पायर बनाना है, तो उसके लिए वो शुरुआती नींव रख सके। फॉर एग्जाम्पल, आपके चैनल का नाम, लोगो, मेटा डेटा, पहले दस कंटेंट के टॉपिक्स, कौन से कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना चाहिए, इसके ऊपर कौन से न्यूज़ लेटर्स बन सकते हैं, और ये पूरा ऑटोमेटिक रहेगा। बस आपको नीश डालनी है और उसके बाद ये आपको सारी चीजें दे देगा। खैर, बनाना चालू करें, कर लेते हैं। पहले लॉगिन करो। आपको कुछ ऐसा डैशबोर्ड देखने को मिलेगा जहां पर टेम्पलेट्स ऑलरेडी मौजूद हैं, जैसे बिजनेस ऐप का टेम्पलेट, एजुकेशन ऐप का template, travel app, cooking app, ये सारे टेम्पलेट्स तैयार हैं। हमने बताया था कि ये भी एक तरीका है, जैसे फॉर एग्जांपल एक ट्रैवल ऐप है तो आप देखेंगे यहाँ पर एक चीज लिखी हुई है बीच में नोड पे रन, और रन के नीचे लिखा हुआ है generate a weekend travel planner for your destination and interest. ये एक प्रॉम्प्ट है जिसकी मदद से AI जो है वो इनपुट से आउटपुट जनरेट करेगा। अब फॉर एग्जांपल यहाँ पर डेस्टिनेशन ऊपर आप देखेंगे एक ब्लॉक पेरिस लिखा हुआ है, वो डेस्टिनेशन है और इंटरेस्ट है आपका म्यूजिक, आर्ट, फैशन, उसके रिलेटेड वो आउटपुट जनरेट करेगा। खैर, हम अपनी लोकेशन डाल के देखते हैं ना। मैंने इंडिया डाल दिया है और इसे रन करेंगे अब। और अगर आप एक यूजर भी हैं तब भी आपको ऐसा ही मिलेगा। हाँ, मतलब ऐसा वाला नहीं, पूरी एक ऐप मिलेगी जहां पर आप अपना डेस्टिनेशन सिलेक्ट करके, इंटरेस्ट सिलेक्ट करके आउटपुट जनरेट करेंगे। वो मैं बताता हूँ कैसे। अब यहाँ पर आप ऊपर आएंगे तो आपको पब्लिश का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप अपनी ऐप का नाम और डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। और पब्लिशिंग प्लेटफॉर्म का यहाँ मतलब है कि आप एक AI app चाहते हैं कि AI app में ये कन्वर्ट हो जाए या एक स्टैटिक वेबसाइट में कन्वर्ट हो जाए। फिलहाल हम इसे AI app में सिलेक्ट करके इसे कंफर्म कर देते हैं और ऐसी दिख रही है हमारी ट्रैवल ऐप। अब जो यूजर होगा उसको ये दो प्रॉम्प्ट दिखेंगे, वो अपनी डेस्टिनेशन डालेगा, अपने इंटरेस्ट डालेगा और सबमिट कर देगा और उसे अपने हिसाब के रिजल्ट्स मिल जाएंगे। ये तो था पहला तरीका। अब दूसरा तरीका आता है फ्रॉम स्क्रैच। तो क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, अपनी सिलेक्ट करेंगे कि आप क्या बनाना चाहते हैं, AI app के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे पास एक इनपुट ब्लॉक आ चुका है। अब यूजर के पर्सपेक्टिव से सोचिए, ये इनपुट ब्लॉक जो है वो यूजर के सामने आएगा, जहां पर वो अपना इनपुट देगा कि उसको किस तरीके का चैनल बनाना है, यानी कि नीश सिलेक्ट करेगा। अगर आप एक केस स्टडीज के ऊपर चैनल बनाना चाहते हैं फॉर एग्जांपल, तो एजुकेशन फ्रॉम केस स्टडीज को यूजर अगर डाले तो ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमारा कमांड बार खुल गया जो कि आउटपुट जनरेट करके देगा जो भी हम चाहते हैं। अब यहाँ पर स्लैश ऑप्शन आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर बहुत से फंक्शंस दिखाई देंगे कि ask Imagica, generate a image, add data source, split output, news, sports, generate a photo. खैर, हम एक चैट जीपीटी जैसा बना रहे हैं तो किसी फंक्शंस को ऐसा सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हम यहाँ पर एक प्रॉम्प्ट डालेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए होता है एक सोशल मीडिया पे जाने के लिए, वो है नाम, जो कि एसईओ फ्रेंडली भी हो और कैची भी हो। तो ऐसे नाम ये जनरेट करके दे जो हमने नीश डाली है उसके रिलेटेड हो। तो हम लिख देते हैं, तो हमने डाल दिया create a list of ten YouTube channel names that sound catchy and S E O फ्रेंडली। अब ये रन होगा और धीरे धीरे ये सारे नाम जनरेट करके दे देगा। अब नाम के बाद क्या आता है, वो आता है लोगो। खैर उसको करने के लिए पहले हमें इमेज का डिस्क्रिप्शन चाहिए ताकि ये उन इमेजेस को जनरेट कर पाए। तो हमने जो नेम्स निकाले हैं उसके आगे ऐड का ऑप्शन क्लिक करके और यहाँ पर लिख देंगे, तो हम लिखेंगे write a visual logo design description. और आप कैसा लोगो चाहते हैं, सर्कुलर, स्क्वायर, ट्रायंगल, तो उसके आगे लिख दीजिएगा start your answer with circular logo design of, और इतना करने के बाद एंटर कर दो। अब इस डिस्क्रिप्शन के आधार पर हम इमेज को जनरेट करेंगे। ऐड के ऊपर हम क्लिक करेंगे इसके आगे और यहाँ पर फंक्शंस का इस्तेमाल करेंगे। स्लैश दबाएंगे और जनरेट अ इमेज के फंक्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर AI इमेजेस को जनरेट करेगा जो भी उसे डिस्क्रिप्शन दिया गया है आपकी नीश के हिसाब से। आप ऐसे ही मल्टीपल नोड्स को जनरेट कर सकते हैं, जैसे कि इसने ये नोड के हिसाब से ये लोगो तो बना दिया, लेकिन इसके अलावा आप फिर से ऐड के ऊपर क्लिक करके और एक और मल्टीपल नोड तैयार करेंगे, फंक्शन की को दबाएंगे यानी कि स्लैश, और हमने अभी जनरेट अ इमेज के ऊपर क्लिक किया था, अब जनरेट अ फोटो, इसके अलावा एनिमेशन स्टाइल भी हम जनरेट करेंगे, साइबरमेटिक पेंटिंग स्टाइल, ये भी ऐड कर देते हैं। AI जो है आपकी नीश के आधार पर चार इमेजेस अलग-अलग तरीके की जनरेट करके देगा, जो पसंद हो चुन लेना। अब हमें नाम मिल गया, लोगो मिल गया, अब मेटा डेटा की बारी है, यानी कि डिस्क्रिप्शन, कीवर्ड्स, इन सब चीजें जो आपकी नीश के आधार पर सही बैठे वो ऑप्शन देना। तो हम अपने पहले वाले ब्लॉक के ऊपर आ जाएंगे, तो ऐड के ऊपर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक मल्टीपल नोड खुल गया है और यहाँ पर हम लिखेंगे जो भी हमें डिस्क्रिप्शन चाहिए या मेटा डेटा चाहिए।
तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है write a detailed YouTube channel description of what the what the channel is about and what is viewers go through this channel, viewer get through this channel, also give some keywords and hashtags
related to this, जहां पर डिस्क्रिप्शन की जो टोन होगी वो कैजुअल होगी। अब तीन चीजें हो गई। अब पहले दस कंटेंट का जो टाइटल है वो जनरेट करके ये दे दे, तो हम डालेंगे फिर से ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखो टाइटल जनरेट करने का ना दो तरीके होते हैं, या तो हम ये बता दें कि इससे क्या-क्या प्रॉब्लम्स जनरेट हो सकती हैं उसके ऊपर टाइटल्स बन जाते हैं, और या तो हम इससे सीधा-सीधा पूछ लें कि भैया कैची टाइटल्स बता दे, तो वो जो चीज है ना वो थोड़ी सी मजा नहीं आएगा। अगर प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन देने वाले टाइटल होंगे ना तो आएगा मजा। तो हम क्वेश्चन से टाइटल्स बनाएंगे, तो हम लिख देंगे what are some most curious and interesting questions we could ask about this topic. तो इसने हमें क्वेश्चंस बना के दे दिए। अब इन क्वेश्चंस को हम टाइटल में कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर लिख दीजिए create catchy YouTube titles based on these questions. इसके बाद आप अलग-अलग मीडिया फॉर्म्स में अपने कंटेंट को बनाइए, जैसे कि न्यूज़ लेटर, इंस्टाग्राम पोस्ट वगैरह वगैरह। यहाँ पर आपका पूरा यूट्यूब का ऑटोमेशन हो चुका है। खैर हम न्यूज़ लेटर भी बनाना चाहते हैं इसके ऊपर, तो हम जो टाइटल जनरेट किए हैं उसके ऊपर ऐड का ऑप्शन क्लिक करके also generate some catchy titles for newsletters also. अब हम जाएंगे ऊपर पब्लिश एज के ऑप्शन के ऊपर। यहाँ पर हम अपनी ऐप का जो है नाम दे सकते हैं, डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। खैर वो ऑलरेडी बना रहता है इसलिए हम दे नहीं रहे। यहाँ पर ऐड अ पब्लिश फॉर्मेट के ऊपर क्लिक करेंगे। AI app हम जनरेट कर रहे थे, आप स्टैटिक वेबसाइट भी कर सकते हैं। तो ये जो है हमारी ऐप सिर्फ अभी एक ही यूजर इनपुट दिखा रही है, अब हमें जितने भी इनपुट हमने बनाए हैं उन्हें सिलेक्ट करना होगा। तो आप अपने इनपुट ब्लॉक के ऊपर आइए और यहाँ पर ऊपर आपको एरो का ऑप्शन मिलेगा जहाँ पर लिखा होगा पब्लिश एज कंटेंट, तो उसके ऊपर क्लिक कीजिए। खैर हम यहाँ से कर लेते हैं, एक एक करके सारे कंटेंट्स को हम ऐड करेंगे। तो सिंपली अब हमारी ऐप तैयार है। हम यहाँ पर पब्लिश के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद ये ऐप तैयार है, आपको एक लिंक भी मिल जाएगा। खैर अगर आप इस ऐप को यूज करना चाहते हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो यहाँ पर देखिए क्रिएट कैची यूट्यूब टाइटल्स, एक टाइटल है, आप अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर कोई भी नीश ले लेता हूँ। आजकल पॉडकास्ट बड़ी चल रही है जिसके ऊपर हॉरर के कंटेंट अच्छे आ रहे हैं। हॉरर पॉडकास्ट, अपनी नीश को सिलेक्ट कर लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर ले रहा हूँ मैं, तो हॉरर पॉडकास्ट अब एंटर कर देंगे और इसके बाद ये मुझे वो सारी चीजें जनरेट करके दे देगा जिसकी मुझे जरूरत है। तो लो इसने दे भी दी है। नाम देखो, chilling tales, screams and shadows. Logos तो मैं इतने बेहतर नहीं कहूंगा, लेकिन आप इंस्पिरेशन ले सकते हो बस। इसके बाद हमें डिस्क्रिप्शन देखने को मिलता है, हैशटैग्स, कीवर्ड्स, क्या क्वेश्चन इससे बन सकते हैं, पहले दस टाइटल्स। अब बस एक तरीका रह गया है वो प्रॉम्प्ट वाला। प्रॉम्प्ट डालो और उसके बाद पूरी ऐप तैयार। और न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक किया और स्टार्ट विद अ प्रॉम्प्ट के ऊपर ऑटो इमेजिका के ऊपर हम आए और यहाँ पर हम प्रॉम्प्ट डाल देते हैं। यहाँ पर हमें एग्जाम्पल के तौर पे कुछ चीजें ऑलरेडी दी रखी हैं। यहाँ पर स्टॉक मार्केट की ऐप की बात हो रही है, जो हमने अभी किया ये अब पूरा काम ऑटोमेटिकली करेगा। ये एक बिगनर फ्रेंडली ऐप मेकर है जो कि आपको शुरुआती टाइम पे बहुत काम आ सकता है, इसलिए मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए। लेकिन मुझे ये भी लगा कि आपको लेफ्ट वाली video भी बतानी चाहिए। और अगर मैं राइट वाली की बात करूं,
खोलो ये अपना इमेजिनेशन।
मैं मिलता हूं आपको अगली video में, तब तक के लिए बी बिजी।